What's up guys, this is Khurram. Guys, आज के लेक्चर में हम देखेंगे कि हम कैसे data validation की मदद से डिपेंडेंट drop down list को क्रिएट करते हैं। तो चलें गाइस, आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। गाइस, अगर आप किसी ऐसी वेबसाइट पर जाएं जहां पे आप कोई फॉर्म फिल करते हैं तो वहां पर आप देखेंगे कि आपको दो drop down list मिलती हैं। जो पहली drop down list होती है वो होती है सिलेक्ट कंट्री, और जो दूसरी drop down list होती है वो होती है सिलेक्ट सिटी। पहली drop down list से आप कंट्री को सिलेक्ट करते हैं तो जो आपकी दूसरी drop down list होती है सिलेक्ट सिटी, वो आपकी कंट्री के अकॉर्डिंग चेंज हो जाती है। यानी कि फर्ज करें आप पहली drop down list से जब कंट्री सिलेक्ट करते हैं वो है पाकिस्तान, तो दूसरी drop down list select city में आपको सिर्फ पाकिस्तान की कंट्री, पाकिस्तान की सिटीज नजर आती हैं। इसी तरह अगर आप पहली drop down list से सिलेक्ट करते हैं कंट्री इंडिया, तो दूसरी drop down list में आपको सिर्फ इंडिया की सिटीज नजर आती हैं। गाइस, अब हम भी अब हम भी यहाँ पे सेम वैसी ही दो ड्रॉप डाउन लिस्टें क्रिएट करेंगे। गाइस, यहाँ पे हम जो पहली drop down list क्रिएट करेंगे वो होगी सिलेक्ट कंट्री, और जो दूसरी ड्रॉप डाउन लिस्ट हो जो हम क्रिएट करेंगे वो होगी सिलेक्ट सिटी। तो गाइस, कंट्रीज में जो मैंने कंट्रीज ली हैं वो है पाकिस्तान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, यू के। तो गाइस, सबसे पहले जब हम पहली लिस्ट से कंट्री को सिलेक्ट करेंगे तो जो दूसरी लिस्ट है सिलेक्ट सिटी की वो हमारी चेंज हो जाएगी अकॉर्डिंग टू कंट्री। यानी कि फर्ज करें अगर मैं कंट्री में सिलेक्ट करता हूं पाकिस्तान, तो जो मेरी दूसरी ड्रॉप डाउन लिस्ट है वो चेंज हो जाएगी अकॉर्डिंग टू पाकिस्तान। यानी कि दूसरी ड्रॉप डाउन लिस्ट में आपको सिर्फ पाकिस्तान की सिटीज मिलेंगी। इसी तरह अगर मैं पहली ड्रॉप डाउन लिस्ट में सिलेक्ट करता हूं इंडिया, तो जो दूसरी ड्रॉप डाउन लिस्ट है उसमें मुझे सिर्फ इंडिया की सिटीज मिलेंगी। तो गाइस, अब हम देखते हैं कि हम इसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। गाइस, मेरे पास ये डाटा है। सबसे पहले मैं इस डाटा को एक नाम दे देता हूं। गाइस, मैं क्या करता हूं, जो मेरी ये पाकिस्तान की सिटीज हैं उनको मैं नाम दे देता हूं पाकिस्तान का, और जो ये इंडिया की सिटीज हैं उनको मैं नाम दे दूंगा इंडिया का। जो ये ऑस्ट्रेलिया की सिटीज हैं उनको मैं नाम दे दूंगा ऑस्ट्रेलिया का। जो ये यू के की सिटीज हैं इनको मैं नाम दे दूंगा यू के का। तो गाइस, सबसे पहले आप अपने इस डाटा को सिलेक्ट कर लें।
गाइस डाटा सिलेक्ट करने के बाद आप यहां से फार्मूला टैब में डिफाइन नेम सेक्शन में क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन पे क्लिक करेंगे। गाइस यहां से जो आपके पास ऑप्शन है टॉप रो को आप सिलेक्ट करेंगे। गाइस टॉप रो को आप इसलिए सिलेक्ट करेंगे क्योंकि आप जो पाकिस्तान की सिटीज हैं उनको नाम देना चाहते हैं पाकिस्तान का, जो इंडिया की सिटी है उनको नाम देना चाहते हैं इंडिया का। तो आपका जो नेम होगा वो आपका टॉप रो में है, यानी कि आपका आपके डाटा का जो नाम होगा वो आपके कॉलम के हेडर्स होंगे। इसलिए मैं यहां से टॉप रो को सिलेक्ट कर रहा हूं। इसके बाद मैं ओके करता हूं। गाइस अब देखें, अब हमें कैसे पता चलेगा कि हमारे हमने जो ranges बनाई हैं वो ranges बन गई हैं। आप यहां पे इस डाउन एरो पे क्लिक करें, ये देखें आप यहां से इंडिया को सिलेक्ट करेंगे तो इंडिया की सिटीज सिलेक्ट हो जाएंगी। आप यहां से पाकिस्तान को सिलेक्ट करेंगे तो पाकिस्तान की सिटीज सिलेक्ट हो जाएंगी। गाइस हमने क्या किया है, हमने पाकिस्तान की सिटीज को उसका उसकी कंट्री का नाम दे दिया है पाकिस्तान, इंडिया की सिटीज को उसकी कंट्री का नाम दे दिया है India and so on. Guys अब हम क्या करेंगे, अब हम अपनी पहली ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाएंगे। सबसे पहले हम जहां पे ड्रॉप डाउन लिस्ट बनानी है उस सेल को सिलेक्ट करेंगे। गाइस मैंने ये बी फाइव को सिलेक्ट किया है। यहां पे मैं ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाऊंगा कंट्रीज की, जिसमें मेरे पास ये चार कंट्रीज आएंगी, पाकिस्तान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और यू के। अब मैं सेल को सिलेक्ट करने के बाद डाटा टैब में जाऊंगा। यहां से गाइस मैं डाटा टूल सेक्शन में data validation पे क्लिक करूंगा। यहां से गाइस मैं अंडर अलाउ लिस्ट पे क्लिक करूंगा और यहां से सोर्स पैनल पे क्लिक करके मैं कंट्रीज को सिलेक्ट कर लूंगा। अब गाइस मैं यहां से ओके करूंगा तो ये देखें, अब मैं डाउन एरो पे क्लिक करूंगा तो ये देखें ये मेरी ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट हो गई है। गाइस हमने सिलेक्ट कंट्री की ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्रिएट कर लिया है। अब गाइस हमने सिलेक्ट सिटी की ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्रिएट करना है, तो जहां पे हमने लिस्ट को क्रिएट करना है सबसे पहले उसको सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद मैं यहां से data validation में जाऊंगा। गाइस यहां से अंडर अलाउ लिस्ट पे क्लिक करूंगा और गाइस यहां पे मैं फॉर्मूला टाइप करूंगा is equal to indirect parenthesis start और मैं यहां से बी फाइव को सिलेक्ट कर लूंगा। गाइस अब इस फंक्शन का मतलब समझें, B five indirect indirect function उसको कह रहा है बी फाइव, ये नेम नहीं है, ये नेम रेंज है। INDIRECT function उसको बता रहा है ये वैल्यू नहीं है, ये नेम रेंज है। गाइस INDIRECT function क्या करेगा, जो यहाँ पे पाकिस्तान है इसकी लिस्ट को कॉल कर लेगा। ये देखें, ये पाकिस्तान की लिस्ट में ये सिटीज आती हैं, ये इनको यहाँ पे कॉल कर लेगा। INDIRECT function क्या करता है, नेम रेंज को कॉल करता है। गाइस INDIRECT function क्या करता है, नेम रेंज को कॉल करता है। उस नेम रेंज के अंदर multiple सेल्स हो सकते हैं। देखें यहां पे क्या करेगा, ये पाकिस्तान नेम रेंज है, ये इसको कॉल करेगा। पाकिस्तान के पीछे देखें multiple सेल्स हैं जिसमें Karachi, Lahore, Faisalabad and so on cells आते हैं, तो ये इस रेंज को कॉल करेगा। अब मैं इसको ओके करता हूं। गाइस अब देखें, अब यहां से मैं कंट्री सेलेक्ट करता हूं इंडिया, तो मुझे इस drop down list में सिर्फ इंडिया की सिटीज नजर आ रही हैं। अगर मैं यहां से कंट्री सिलेक्ट करता हूं ऑस्ट्रेलिया, तो मुझे इस drop down list के अंदर सिर्फ ऑस्ट्रेलिया की सिटीज नजर आ रही हैं। अगर मैं यहां से कंट्री सिलेक्ट करता हूं यू के, तो मुझे इस drop down list के अंदर सिर्फ यू के की सिटीज नजर आ रही हैं। अगर मैं यहां से सिलेक्ट करता हूं कंट्री पाकिस्तान, तो मुझे यहां पे सिर्फ पाकिस्तान की सिटीज नजर आ रही हैं। तो गाइस इस तरह से data validation की मदद से आप dependent drop down list को तैयार कर सकते हैं। तो गाइस अब हम देखते हैं कि हमें dependent drop down list बनाने में क्या क्या प्रॉब्लम आती है। गाइस जो सबसे पहले प्रॉब्लम आती है वो ये है कि let's suppose अगर मैं पाकिस्तान की जो सिटीज हैं उनके अंदर एक और सिटी को ऐड करता हूं। Let's suppose मैं ऐड करता हूं पाक न्यू सिटी। तो गाइस अब मैं ये देखता हूं जो ये मैंने नई एंट्री की है क्या वो मेरी ड्रॉप drop down list में ऑटोमेटिकली अपडेट हुई है या नहीं। तो गाइस ये देखें, ये मेरी drop down list के अंदर ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं हुई। तो गाइस हम देखेंगे कि हम इस प्रॉब्लम को कैसे सोल्व करते हैं। गाइस जो दूसरी प्रॉब्लम आती है, अब देखें आपके सोर्स डाटा की जो लेंथ है अगर वो एक जैसी नहीं होगी तो जो आपकी drop down list है उसके एंड के ऊपर एम्प्टी फील्ड नजर आती हैं। तो गाइस हम देखेंगे कि हम इस प्रॉब्लम को भी कैसे सोल्व करते हैं। गाइस जो एक और प्रॉब्लम नजर आती है वो ये है कि जब आप let's suppose मैंने ये यू के लिखा हुआ है, अगर मैं यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम लिख दूंगा और यूनाइटेड और किंगडम के दरमियान स्पेस होगी और उसकी जब मैं drop down list बनाऊंगा तो वो drop down list नहीं बनेगी, वो drop down list के अंदर एरर होगा। तो हम देखेंगे कि हम उस एरर को कैसे रेक्टिफाई करते हैं। गाइस मैं अब अपनी दूसरी शीट पर आता हूं और जो जो प्रॉब्लम मैंने आपसे डिस्कस की है हम इनको वन बाय वन सोल्व करते हैं। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे सिलेक्ट कंट्री है, तो मैं बी फाइव के अंदर एक drop down list तैयार कर लेता हूं जिससे मैं कंट्री को सिलेक्ट कर सकूं। तो गाइस सबसे पहले मैं अपने डाटे को सिलेक्ट करता हूं।
उसके बाद गाइस मैं यहाँ से फार्मूला टैब में डिफाइन नेम सेक्शन में क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन पे क्लिक करता हूं और यहाँ से टॉप रो यानी कि जो मेरा डाटा होगा उसकी जो हेडिंग है उसका नेम होगी। टॉप रो को सिलेक्ट करके मैं ओके करता हूं। गाइस अब देखें यहां से ड्रॉप डाउन एरो पे जब मैं क्लिक करता हूं और यहां से कंट्रीज को सिलेक्ट करता हूं तो ये मेरी कंट्रीज की एंट्रीज सिलेक्ट हो जाती हैं। अब गाइस मैं इसकी एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बना लेता हूं। जस्ट मैं बी फाइव पे क्लिक करता हूं और यहां से डाटा टैब में डाटा टूल सेक्शन में data validation पे क्लिक करता हूं और गाइस यहां से मैं अंडर अलाउ लिस्ट पे क्लिक करता हूं और सोर्स पैनल पे क्लिक करता हूं। गाइस मैं यहां से एफ थ्री प्रेस करूंगा तो गाइस आप देखें मेरे पास ये एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, पेस्ट नेम। गाइस मैं यहां से कंट्रीज को क्लिक करूंगा क्योंकि जब हमने अपनी इन कंट्रीज को नाम दिया है वो हमने नाम दिया है कंट्रीज का, तो वो देखें यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। जस्ट मैं इसको ओके करूंगा, ओके करूंगा। गाइस अब देखें मैं सिलेक्ट कंट्री में इस ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करूंगा तो ये देखें ये मेरे पास कंट्रीज की लिस्ट बन जाएगी, Kuwait, Italy, United Kingdom, Saudi Arabia. Guys अब मैं क्या करूंगा, अब मैं सिटीज की ड्रॉप डाउन लिस्ट बनाऊंगा। सबसे पहले मैं अपने डाटा को सिलेक्ट करूंगा, control shift down arrow and right arrow. उसके बाद गाइस मैं यहां से फार्मूला टैब में डिफाइंड नेम सेक्शन में क्रिएट फ्रॉम सिलेक्शन पे क्लिक क्लिक करूंगा और गाइस मैं यहां से टॉप रो पे क्लिक करूंगा। टॉप रो का मतलब है कि जो मेरे डाटा की हेडिंग है वो मेरे नेम होंगे, यानी कि जो मेरे डाटा के कॉलम की जो हेडिंग्स हैं वो मेरी नेम होंगे। अब मैं इसको ओके करता हूं और गाइस अब देखें मैं यहां पे डाउन एरो पे क्लिक करता हूं। अब मैं यहां से अगर सिलेक्ट करता हूं कुवैत को तो मेरे पास कुवैत की सिटीज सिलेक्ट हो जाती हैं। अगर मैं यहां से इटली को सिलेक्ट करता हूं तो मेरे पास इटली की सिटीज सिलेक्ट हो जाती हैं। तो गाइस अब मैं क्या करता हूं, अब मैं यहां से सी फाइव को सिलेक्ट करता हूं, यहां से डाटा टैब में डाटा टूल सेक्शन में data validation पे क्लिक करता हूं और गाइस यहां से अंडर अलाउ लिस्ट पे क्लिक करता हूं और यहां पे गाइस मैं फार्मूला लिखता हूं is equal to indirect parenthesis start और गाइस मैं सिलेक्ट करता हूं यहां से बी फाइव को, पैरेंथेसिस क्लोज, ओके। गाइस अब यहां से मैंने कुवैत सिलेक्ट किया है तो जो मेरे पास सिटीज की ड्रॉप डाउन लिस्ट आ रही है उसमें मुझे सिर्फ कुवैत की सिटीज नजर आ रही हैं। जब मैं कंट्री सिलेक्ट करता हूं इटली, तो मुझे इस सिटीज की लिस्ट जो ड्रॉप डाउन लिस्ट है उसमें सिर्फ इटली की सिटी नजर आ रही है गाइस। लेकिन आप अगर एक बात नोट करें तो इटली की जो सिटीज नजर आ रही हैं उसके नीचे मुझे कुछ एम्प्टी फील्ड्स नजर आ रही हैं। तो गाइस अब हम देखते हैं कि हम इन एम्प्टी फील्ड्स को कैसे रिमूव करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप अपने डाटे को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो और राइट एरो। उसके बाद यहाँ से आप होम टैब में जाएंगे गाइस। उसके बाद यहाँ से आप एडिटिंग सेक्शन में जाएंगे, यहाँ से फाइंड एंड सिलेक्ट पे क्लिक करेंगे। गाइस यहाँ से आप गो टू स्पेशल पे क्लिक करेंगे, यहाँ से आप ब्लैंक्स को सिलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे। गाइस तो देखें जो डाटा आपने सिलेक्ट किया था उसके जो ब्लैंक सेल हैं वो सिलेक्ट हो गए हैं। गाइस आप किसी भी सेल पे राइट क्लिक करें, डिलीट पे क्लिक करें, शिफ्ट सेल्स अप और ओके कर दें। अब गाइस मैं देखता हूं, ये देखें गाइस, अब मैं अपनी जो सिटी की ड्रॉप डाउन लिस्ट है उसको उसके डाउन एरो पे क्लिक करता हूं तो ये देखें जो सिटीज के बाद मुझे एम्प्टी फील्ड्स नजर आ रही थी वो सब की सब रिमूव हो गई हैं। तो गाइस हमारी ये एक प्रॉब्लम सोल्व हो गई है। गाइस अब मैं कंट्री को सिलेक्ट करता हूं यूनाइटेड किंगडम। तो गाइस ये देखें, अब मैं इसकी ड्रॉप डाउन लिस्ट पे क्लिक करता हूं तो इसकी ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन नहीं हो रही। इसी तरह गाइस अगर मैं सऊदी अरेबिया कंट्री पे क्लिक करता हूं तो इसकी भी ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन नहीं हो रही। गाइस ये ओपन क्यों नहीं हो रही, इसकी एक वजह है। गाइस सबसे पहले मैं जाता हूं फार्मूला टैब में, यहां से डिफाइंड नेम सेक्शन में नेम मैनेजर पे क्लिक करता हूं। गाइस ये देखें, जब हमने यूनाइटेड किंगडम की सिटीज की रेंज बनाई थी उसको हमने नाम दिया था यूनाइटेड किंगडम। अब यहां पे देखें यूनाइटेड किंगडम के दरमियान स्पेस है। जब एक्सेल ने उसकी रेंज बनाई तो उसने यूनाइटेड किंगडम में स्पेस की जगह पे ये अंडरस्कोर डाल दिया। इसी तरह ये देखें सऊदी अरेबिया, यहाँ पे स्पेस है। जब एक्सेल ने उस सिटी, उसके सिटीज के नाम की रेंज बनाई तो उसने सऊदी अरेबिया में जो स्पेस थी उसकी जगह यहाँ पे अंडरस्कोर डाल दिया। गाइस अगर आपकी ये देखें जहां से आप कंट्री सिलेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम के दरमियान स्पेस स्पेस है और यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम के दरमियान अंडरस्कोर है। जब तक ये सेम नहीं होंगे तब तक आपकी ये ड्रॉप डाउन लिस्ट वर्क नहीं करेगी। ये देखें यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम के दरमियान स्पेस है, यहाँ पे यूनाइटेड किंगडम के दरमियान अंडरस्कोर है। जब ये दोनों मैच करेंगे तो तब इसकी जो ड्रॉप डाउन लिस्ट है वो वर्क करेगी। अब मैं इसको क्लोज करता हूं और आपको बताता हूं कि हम इसको कैसे रेक्टिफाई कर सकते हैं। तो गाइस ये देखें जो हमने कंट्री की ड्रॉप डाउन लिस्ट तैयार की थी उसका जो सोर्स डाटा था वो ये था। गाइस अब हम क्या करेंगे, जैसे इस यूनाइटेड किंगडम के सेल के अंदर मैं एफ टू से इसको एडिट करूंगा और जहां पे स्पेस है उसकी जगह मैं अंडरस्कोर डाल दूंगा। गाइस अब मैं यहां से कंट्री सिलेक्ट करूंगा यूनाइटेड किंगडम, और गाइस यहां से मैं ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करूंगा तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन हो गई है, यानी कि अब ये ड्रॉप डाउन लिस्ट बिल्कुल ठीक काम कर रही है गाइस। लेकिन आपके दिमाग में एक सवाल आएगा कि यहाँ पे सिर्फ दो एंट्रियां हैं, यानी कि यूनाइटेड किंगडम और सऊदी अरेबिया। यहाँ पे तो हम मैनुअली अंडरस्कोर डाल देंगे, लेकिन अगर ये एंट्रीज बहुत ज्यादा होंगी तो क्या हम हर एंट्री को मैनुअली ठीक करेंगे? तो गाइस हम मैनुअली ठीक नहीं करेंगे। गाइस पहले मैं कंट्रोल जेड करता हूं और अपने काम को अनडू करता हूं ताकि मैं आपको दिखा सकूं इसको हम कैसे ठीक करेंगे। मैं कंट्रोल जेड कर रहा हूं, ये देखें गाइस अभी मेरी जो लिस्ट है ये वर्क नहीं कर रही। गाइस अब हम इस कॉलम को सिलेक्ट करेंगे, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल एच प्रेस करेंगे। गाइस फाइंड what, यहां पे आप स्पेस प्रेस करेंगे, रिप्लेस विद, यानी कि ये इस स्पेस स्पेस को किससे रिप्लेस करे। मैं स्पेस को रिप्लेस करना चाहता हूं अंडरस्कोर से। अब गाइस मैं यहां पे रिप्लेस ऑल पे क्लिक करूंगा तो ये देखें ये मुझे मैसेज दे रहा है all done we made two replacement. तो गाइस यहां पे अभी दो एंट्रियां थी, अगर आपके कॉलम ई के अंदर जितनी भी एंट्रियां होंगी वो सबको सब वो सब की सब एंट्रीज को करेक्ट कर देगा। अब मैं ओके करता हूं, यहां से इसको क्लोज करता हूं। यहां से गाइस मैं अब यहां से यूनाइटेड किंगडम को सिलेक्ट करता हूं। तो गाइस ये देखें, और इस यहां से मैं ये ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करता हूं तो ये देखें आपकी ड्रॉप डाउन लिस्ट बिल्कुल ठीक काम कर रही है। अब यहां से मैं कंट्री सिलेक्ट करता हूं सऊदी अरेबिया, यहां से मैं ड्रॉप डाउन लिस्ट को ओपन करता हूं तो ये देखें ये इस सऊदी अरेबिया की भी ड्रॉप डाउन लिस्ट बिल्कुल ठीक काम कर रही है। गाइस ये एक तरीका था जिससे आप इस एरर को रेक्टिफाई कर सकते हैं। गाइस इसका एक और तरीका भी है जिससे आप इस एरर को रेक्टिफाई कर सकते हैं। गाइस मैं कंट्रोल जेड करता हूं, अपने काम को अनडू कर रहा हूं। अब गाइस ये देखें अभी मेरी ये लिस्ट सही काम नहीं कर रही, ये ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन नहीं हो रही। तो गाइस अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूं जिससे आप इस एरर को रेक्टिफाई कर सकते हैं। गाइस आप क्या करेंगे, आप ये सी फाइव को सिलेक्ट करेंगे, यहां से डाटा टैब में डाटा टूल सेक्शन में जाएंगे, यहां से data validation में जाएंगे। गाइस यहां से आप INDIRECT के अंदर एक और फंक्शन इंसर्ट करेंगे सब्स्टिट्यूट का। तो गाइस मैं क्या करता हूं, मैं यहां पे बाहर फंक्शन को इंसर्ट करता हूं, उसके बाद मैं कॉपी करके उसको यहां पे पेस्ट कर दूंगा ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। गाइस इसको मैं कैंसिल करता हूं। अब देखें यहां पे मैं सब्स्टिट्यूट का फंक्शन इंसर्ट करता हूं, is equal to substitute parenthesis start. Guys ये कह रहा है टेक्स्ट, ये मेरा टेक्स्ट है B five, comma old text, आपका ओल्ड टेक्स्ट क्या है गाइस, जो मेरा ओल्ड टेक्स्ट है वो है स्पेस, कोमा। आप स्पेस को किससे रिप्लेस करना चाहते हैं, मैं स्पेस को अंडरस्कोर के साथ रिप्लेस करना चाहता हूं।
parenthesis close, enter. अब गाइस इस फंक्शन को मैं क्या करूंगा, INDIRECT के फंक्शन में इंसर्ट करूंगा, एफ टू। अब मैं INDIRECT का फंक्शन इंसर्ट करता हूं, INDIRECT पैरेंथेसिस स्टार्ट। अब गाइस जो मैं पैरेंथेसिस क्लोज कर रहा हूं वो INDIRECT function की है। गाइस मैं इस फार्मूले को कॉपी करता हूं। गाइस मैं इक्वल के पीछे स्पेस डाल रहा हूं ताकि इस फार्मूले को यहां पे डिस्प्ले कर सकूं। अब गाइस मैं यहां से सी फाइव को सिलेक्ट करता हूं, data validation पे क्लिक करता हूं और जो फार्मूला हमने कॉपी किया था उसको मैं यहां पे पेस्ट कर देता हूं। गाइस इसको मैं ओके करता हूं। गाइस आप देखें यहां पे यूनाइटेड किंगडम कंट्री सिलेक्ट है। जस्ट मैं इसके यहां पे ड्रॉप डाउन एरो को क्लिक करता हूं तो ये देखें गाइस इसकी ड्रॉप डाउन लिस्ट अब ओपन हो रही है। इसी तरह गाइस मैं सऊदी अरब को यहां से सिलेक्ट करता हूं, यहां से मैं ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करता हूं तो देखें गाइस इसकी भी ड्रॉप डाउन लिस्ट ओपन हो रही है। तो गाइस इस ये दूसरा तरीका है जिससे आप इस एरर को दूर कर सकते हैं। तो गाइस अब हम देखते हैं कि हम अपनी ड्रॉप डाउन लिस्ट को ऑटोमेटिकली कैसे अपडेट कर सकते हैं। तो गाइस उसके लिए आप क्या करेंगे, आप टेबल बना लेंगे। गाइस मैं हर डाटा का लहदा लहदा टेबल बनाऊंगा, मैं एक टेबल नहीं बना रहा। तो गाइस सबसे पहले मैं डाटा को सिलेक्ट करता हूं। गाइस उसके बाद मैं यहां से इंसर्ट टैब में आता हूं। गाइस यहां से टेबल सेक्शन में टेबल पे क्लिक करता हूं और गाइस इसको मैं ओके कर देता हूं। तो ये देखें ये मेरा टेबल बन जाएगा। गाइस जस्ट मैं इसके जो स्टाइल आया है इसको मैं क्लियर कर देता हूं, क्लियर। फिर गाइस मैं अपने डाटा को सिलेक्ट करता हूं। गाइस अब मैं शॉर्ट की यूज कर रहा हूं कंट्रोल टी। अब मैं इसको ओके करता हूं, ये टेबल बन जाएगा। जस्ट मैं इसके स्टाइल को क्लियर कर रहा हूं। फिर मैं डाटा को सिलेक्ट करता हूं, कंट्रोल टी, इसको ओके करता हूं। तो गाइस ये देखिए ये टेबल बन जाता है। अब मैं इसके स्टाइल को क्लियर कर रहा हूं गाइस। फिर मैं अपने डाटा को सिलेक्ट करता हूं, कंट्रोल टी करता हूं, ओके करता हूं और यहां से इसके स्टाइल को क्लियर कर देता हूं। गाइस अब देखें गाइस अब मैं कुवैत के नीचे एक और सिटी को ऐड करता हूं, कुवैत न्यू सिटी। तो गाइस अब देखें यहां से मैं कंट्री को सिलेक्ट करता हूं कुवैत और यहां से मैं ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक करके ड्रॉप डाउन लिस्ट को ओपन करता हूं। तो ये देखें गाइस यहां पे कुवैत न्यू सिटी आ गया है, यानी कि मेरी ये drop down list automatically update हो गई है। इसी तरह गाइस let's suppose मैं ये यूनाइटेड किंगडम के नीचे एक और सिटी ऐड करता हूं, यू के न्यू सिटी।
U K new city to. Guys यहां से मैं कंट्री सिलेक्ट करता हूं यूनाइटेड किंगडम, और यहां से मैं इसकी ड्रॉप डाउन लिस्ट को ओपन करता हूं तो ये देखें गाइस ये ऑटोमेटिकली अपडेट हो गई है। तो गाइस इस तरह से आप data validation की मदद से डिपेंडेंट ड्रॉप डाउन लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। So guys that's all for the lecture. मैं उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर आपको पसंद आया होगा। अगर आज का लेक्चर आपको पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। शुक्रिया।